कि यह कल है इस कभीता की बहुत बहुत धन्यवाद टी आडी तो तुम्हें हिंदी में अपनी कभीता नई लिखी है कि यह रोड बनते हैं चंडीगड में वैसे हर जंग ही होता है कि जनता को नहीं पता हूं जनता खुश हो जाती है हमारी सड़क बन गी लेकिन होता क्या है उ कभी वहाँ तारे डलनी है मैं बैक्राउं थोड़ा पॉलिटिकल रैप छोड़ दी है विल्कुल एक डिड़ साल से तो मैंने उस करप्शन पे लिखा है अगर मैं आप तक सही पहुचा सकूं तो मैं दात चाओंगा आपकी मेरी हिंदी कभीता है कोलतार बड़ा अजब ति गजब जादूगर है कोलतार कितना काला भुंडा सा है खुद कंक्रीट में रहता है कितना काला भुंडा सा है खुद कंक्रीट में रहता है सब छूने से बचते हैं पता है फिर भी सोने में तबदील होता है कोलतार सफेद होकर मुसकाता है सफेद होकर मुसकाता है और गजब जादू करें कोलतार और जो नेता पहले आपके पैर पगड़ते हैं फिर जो कोलर उपर करके चलते हैं आपके सामने उनके लिए लाए नाजी रहे देखो कैसे कोलर उपर कर चलता है देखो कैसे कोलर उपर कर चलता है सारे वजीर निजाम जुक जाते हैं आगे क्योंकि राज कहीं चुपाता है कोलतार ये गड़ा वो टूटा वो पानी वो कीचड और यही सब तो खाता है ये कोलतार और देखो कितना तिलस्मी है कोलतार अरे भाई गजब जादूगर है कोलत गजब जादूगर है ये कोलतार और जो रियल में लोग काम करते हैं सड़क बनाने में वो उनके लिए कुछ लाइन हाजीर है लेकिन खतम फिर हुए है कि करप्शन कहा है कुछ सने भंडे से फिरते हैं कुछ सने भंडे से फिरते हैं उनका शायद परिवार है ये कोलतार औ और आँख मीचे रहता है खबीज, पर जो वो सिगनेचर करते हैं, उनका बड़ा खास है एक ओलतार, जब खुल जाता है काला चिठा, सब यार यार मिलते हैं, नया शडेंतर रचते हैं, बरस्टों का बहुत प्यार है एक ओलतार, बरस्टों का बहुत प्यार है एक ओलतार, और सब को निकाल लेता है हर मुसीवत से दे कर चाराने, बाईयों, हर समस्य का समधान है एक ओलतार, बड़ा तिलस्मी है एक ओलतार, रहा बनाता है, तोड़ता है, और मरम्मत करकर महल बनाता है, अरे भई, गजव जादू गर एक ओलतार, तो ये मेरी किसमत थी, कि मुझे मिला, शुरू में भी मोका और लास्ट में भी, तो मेरी एक छोटी सी गजल है, काफी टाइम पहले लिखी थी, अगर आपको सही टाइम में टच कर पाया, तो जुरूर आपकी तालियों की सोगाच चाहूँगा, आखरी मुलाकात, और कैसी आखरी मुलाकात, एक लड़का लड़की आखरी बार मिल रहे हैं, उन्हें पता है कि हम कभी नहीं मिलेंगे, फैमली की इज़्जद, पर कुछ लोग होते हैं लड़कियों के नंबर बाट देते हैं, उसको बेज़्जद करना शुरू कर देते हैं, परसनल परसनल चीजद करना शुरू कर देते हैं, उसको बड़ा लंबा सफर कर होई गया दिदार उसका, उसके नाक पर गुस्सा नहीं, था वो फराज उसका, और बड़ी इनायत हुई कि आही गई खिड़की पर, जाते जाते भी रहे गया ऐसान उसका, जाते भी रहे गया ऐसान उसका, तो मेरी एक छोटी सी कोशिश, आखरी मुलाकात, आपके नजर कर रहा हूँ, विवेग भाई, तो ए मेरी रूह जाजाद के मालिक, मेरे पास है ही क्या, जो कुछ है, सब तेरा है, तो ए मेरी रूह जाजाद के मालिक, मैं तुझी से पूछता हूँ, मैं तुझी से पूछता हूँ कि सुनने में तो आता है इश्क के दर्या में हो डूबे फिर तेरे लबों पे नोखी प्यास क्यों है कि सुनने में तो आता है इश्क के दर्या में हो डूबे फिर तेरे लबों पे नोखी प्यास क्यों है और फिजाओं में तो ख्याल है एक मेरी ही महुबत का और फिजाओं में तो जिक्र है एक मेरी ही महुबत का पर सायों से पीछे हटता ये ख्याल क्यू है पर सायों से पीछे हटता ये ख्याल क्यू है खोए से लगते हो मेरी ही अंगडाईयों में जब मेरी हो तो खुल के हो खोए से लगते हो मेरी ही अंगडाईयों में और खुद से जहन में इतने सवाल क्यों है और खुद से जहन में इतने सवाल क्यों है ए मेरी रूह जाजाद के मालिक मैं तुझी से पूछता हूँ ये रूहानियत है तेरे कदमों की ये रुहानियत है तेरे कदमों की या अदाओं का शोर है या ये रुहानियत है तेरी अदाओं की या मेरी धड़कनों का शोर है इस मोसम में भी इतनी आज घबराहट क्यों है मेरे महसीन तो फरमाते हैं ये दुनिया बहुत बेगह रहत है दोस्त लोग ऐसे होते हैं धोका देगी तो गाली देंगे प्यार करेगी तो भाबी भाबी करेंगे तो महसीन मेरे दोस्त मेरे महसीन तो फरमाते हैं ये दुनिया बहुत बेगेरत है पर एक मुझे तुझी पर इतना इतवार क्यों है आज ये कैसी शिकन है तेरे आफ़ताब से चहरे पर लास्ट मीटिंग है लास्ट लाइन है मैं चाहूँँगा आपकी तादाद मिले अगर सही पहुचा पाया तो ये कैसी शिकन है आज तेरे आफ़ताब से चहरे पर मुझे रूबे रूप आकर इतना हैरान क्यों है ए मेरी रूफ जाजाद के मालिक मैं तुझी से पूछता हूँ धन्यवाद ये TRD का बहुत बहुत धन्यवाद बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी गा थैंक्यू सोच भाजाद के रुवत के सयाओ लप ये ये झाल झाल